So hey guys welcome back to my another video. मैं पल्लवी पल्लवी के वॉइस के साथ आप लोग का स्वागत है। तो भाई जनाब जनाब और जनाब की मैडम हमेशा कुछ ऐसे कारनामे करते हैं कि पब्लिक उनको भर भर के कमेंट करता है, भाई इतनी कंजूसी ठीक नहीं। तो जनाब ने कुछ ऐसा ही किया है। तो जनाब की चलिए मैं पूरी बात बताती हूँ, उनके सासू माँ के बर्थडे का पूरा ब्लॉग के बारे में बात करने वाली हूँ। तो ब्लॉग स्टार्ट होता है रूहान से स्टार्ट होता है, वो तो मुझे बहुत प्यारा लगता है क्योंकि बच्चे मुझे बहुत प्यारे लगते हैं, बच्चों से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं रहता, बच्चे तो बच्चे ही होते हैं। तो वो स्टार्ट होता है ब्लॉग रूहान के हंसी के साथ। वो बेचारा हंसता कहाँ है, उसको इतना सब लोग परेशान करते हैं, दीपिका हा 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 कर कर के उसको परेशान कर दे, दीपिका के आगे वो हंसे तो हंसे कहाँ बेचारा। तो रूहान बहुत प्यारा है, बहुत क्यूट है, उसको ढेर सारा मेरी तरफ से हैप्पी होली और ढेर सारा प्यार। तो मैं बात करने वाली हूँ मैडम जी की, और मैडम जी जो पकवान बनाती हैं उसकी तो बात ही क्या की जाए, दूसरा कोई तारीफ़ करे या ना करे, मैडम जी खुद के पकवान की खुद तारीफ़ भर भर के कर देती हैं। और उसमें पहले तो ढेर सारा हंस देती हैं, कभी वो कुछ बनाए और गड़बड़ हो जाए ऐसा कभी नहीं, वो पहली बार भी कोई चीज़ ट्राई करती है और परफेक्ट बनता है मैडम जी के हिसाब से। वहीं पे बात किया जाए तो जनाब को तो इस बार गिफ्ट्स भी सब भगवान कलेक्शन कंपनी से गिफ्ट्स भी मिल गए फ्री का, उनको तो इस बार किसी को गिफ्ट भी नहीं देना है, तो सबको दे दिए भाई, सबके पसंद का भी आ गया है। अब जैसा भी आएगा पसंद तो आएगा ही उनको, क्योंकि भाई फ्री का माल है, पसंद आ ही जाएगा। और वहीं पे बात कर, करने वाली हूँ जनाब की जो अम्मी हैं, जनाब के लिए बनाती हैं पुलाव बनाती हैं भाई, उनके फेवरेट कहने पे बहुत दिन बाद। अब अम्मी बेचारी घबराहट की दुकान पहले ही बोलने लगी, घबराहट हो रही है, घबराहट हो रही है भाई। उसी में छोटी घबराहट बोलने लगी, भाई घबराहट क्यों नहीं होगी, मम्मी इतने दिन बाद बनाई है, दो लोग मिलके बनाते हैं तो घबराहट होएगी ही। <laughs> दो लोग मिलके जब बनाते हैं कोई भी चीज़ तो भाई उसमें बिगड़ने का भी चांस ज़्यादा रहता है। और अकेले भी बनाओ, जैसे दीपिका मैम बनाती है अकेले भी, तो बिगड़ता ही है ज़्यादातर करके। तो हाँ, तो बोले चलो भाई देखते हैं कैसा होता है। तो जो ठंडे अपने भाव में बोलते हैं कि चलो ठीक ही है, तो मजाल है कि अच्छे से तारीफ़ कर दे किसी के खाने का कि हाँ मम्मी तुमने बहुत अच्छा बनाया इतना मेहनत करके, भाई ठंडे में निपटा दिए कि हाँ ठीक ही है। वहीं पे बात किया जाए तो उनकी सासू माँ का बर्थडे है, और मुझे तो लगा भाई सासू माँ उनके लिए इतना करती हैं, दिन भर बच्चा संभालती हैं, बेचारी का जब देखो तो बच्चा संभालती ही हुए ही वीडियो आता है, वो कभी खाली बैठ जाए ऐसा हो सकता है रूहान को ना संभाले।
तो उनका बर्थडे था। अब बर्थडे पे ना कोई गिफ्ट ना कुछ, एक ठंडा केक मंगा के उनको चिपका दिए। उसी केक में भाई पूरा फैमिली खा लेना, कहीं बाहर ले जाना, ना बाहर खिलाना, ना कुछ अच्छा गिफ्ट देना। आप लोग को क्या गिफ्ट दिखा था कहीं पे? ना इंस्टाग्राम पे कहीं उनकी प्यारी लाडली बेटी बेटी दीपिका कहीं दिखी नज़र आई कि हाँ कोई पोस्ट डालते नज़र आई कि इंस्टा पे कोई पोस्ट ही मम्मी के लिए डाल दूँ। भाई मम्मी इतना करती और वहीं पे बात अगर किया जाए ससुराल का बर्थडे रहता फिर फ़िलहाल में तो अभी जल्दी किसी का बर्थडे था, आपको याद होगा, उनकी छोटी मोटी गोल मटोल जो हैं उनका बर्थडे था, उनको भी सस्ते में निपटा दिए थे। वहीं बात रहता उनकी Ammi के बर्थडे का तो चाँद सितारा एक कर देती, ला के ज़मीन पे रख देती। तो भाई दीपिका मैम को तो कोई नहीं पा सकता। पब्लिक का भी यही कहना रहता है कि भाई वो कभी दीप दिवाली और होली भी मना लिया करे, मजाल है कभी होली मना लेंगी। हाँ वो अपने रूल के खिलाफ क्यों नहीं जाएँगे? वो कभी होली तो मनाएँगे ही नहीं, क्योंकि शायद वो बचपन से होली नहीं मनाई है। और वहीं भी बात किया जाए तो बड़े बड़े सेलिब्रिटी तक होली दिवाली तक मनाते, मगर ये मैडम को मजाल है कभी होली मना ले। तो मैडम का आप लोग बताइएगा उनकी मम्मी का बर्थडे किसने किसने देखा था और ठंडे में मैडम ने अपनी मम्मी का बर्थडे निपटा दिया, तो ज़रूर कमेंट बताइएगा। और मैडम को एक्टिंग आपको कैसे लगता है? मुझे तो लगता है रूहान जिस दिन हंसना स्टार्ट करेगा ना, उस दिन रूहान बोलेगा मम्मी अब तुम चुप हो जाओ, बस मैं हंसूंगा। उनका पूरे ब्लॉग में हा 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 रहता अकेले। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।